कहब त लग जाई धक से, ये लाइन आपने कभी ना कभी तो जरूर सुनी होगी, नहीं सुनी होगी तो आर्टिकल 15 मूवी में जरूर उसमें एक महिला के द्वारा कहते हुए देखा होगा, सुना होगा। ये लाइन आजकल बीजेपी पर थोड़ी सुटेबल लग रही है, क्योंकि Anupriya Patel कुछ ऐसा कहती हैं जो बीजेपी को धक से लग सकता है। जी हाँ, Anupriya Patel केंद्रीय राज्य मंत्री हैं, वो स्वास्थ्य मामलों के स्वास्थ्य विभाग देखती हैं। पहले भी वो केंद्रीय राज्य मंत्री रही हैं। अपना दल एस यानी कि अपना दल सोनेलाल की राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और उत्तर प्रदेश में ओबीसी नेता के तौर पर उनकी पहचान है, खासकर कुर्मी समुदाय में उनकी पार्टी की बड़ी पकड़ है। लेकिन जब से लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में एनडीए समेत उनकी पार्टी यानी अपना दल एस का प्रदर्शन खराब हुआ है, उन्होंने चिट्ठी मोर्चा सब खोल रखा है। चिट्ठी लिखी उन्होंने Yogi Adityanath सरकार को और बात कही ओबीसी आरक्षण की। नॉट फाउंड सुटेबल शब्द का इस्तेमाल करके सोशल मीडिया समेत पूरी राजनीति को हिलाया और उसके बाद उन्होंने अब एक ऐसा इंटरव्यू दिया है जिसमें भी उन्होंने ऐसी बातें कही हैं जो शायद बीजेपी को धक से लगेंगी। जी हाँ, हिंदुस्तान टाइम्स से बात करते हुए Anupriya Patel ने सबसे पहले ये बात कही कि ये जो चुनाव तीसरे चरण तक उनके पक्ष में था, लेकिन चुनाव लंबा हुआ और विपक्ष को मौका मिला और उसने इस मौके को भुनाया। Anupriya Patel ने कहा कि शुरुआत में सब ठीक था, लोग केंद्र सरकार के काम से खुश थे। उन्होंने कहा कि तीसरे चरण के बाद सातवें चरण तक गड़बड़ी के संकेत मिलने लगे थे। विपक्ष ने संविधान बदलने की जो अफवाह फैलाई उसका उसे फायदा मिला। ये एक बड़ी अफवाह थी और समय के साथ ये और भी बड़ी होती गई, क्योंकि हम चुनाव के अंतिम चरण की ओर बढ़ रहे थे। ये चुनाव भी लंबा खिंच गया, इसलिए इसे और समय मिल गया और इससे वास्तव में फर्क पड़ा। ये बात लगभग लगभग बीजेपी वाले भी कह रहे हैं, वो भी कह रहे हैं, लेकिन एक और बात उन्होंने कही। उन्होंने ये कहा कि कुछ अपने लोगों ने ऐसी बातें कही जिसका भी असर हुआ। ये कुछ अपने लोग कौन है, जरा पहले जानिए कि उन्होंने कहा क्या है। उन्होंने कहा कि अगर हम उनका स्पीच सुने यानी कि विरोधियों का, तो उसमें ऐसा कुछ नहीं था, वो कुछ ऑफर नहीं कर रहे थे, लेकिन हमसे गलती हुई। हमारे कुछ लोगों ने ऐसा कहा कि अगर हमारी 400 सीटें आई तो हम ऐसा करेंगे वैसा करेंगे। उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन लल्लू सिंह और अरुण गोविल, यूपी के ये दो ऐसे नेता जिनके ये बयान विपक्ष द्वारा खूब बुनाए गए। तो क्या Anupriya Patel ये कह रही हैं कि बीजेपी के नेताओं की वजह से उत्तर प्रदेश में बीजेपी की हार हुई? साथ ही साथ एक बार फिर उन्होंने इशारे इशारों में बात की है ओबीसी आरक्षण की। उन्होंने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का मामला कहा है कि वो भी एक बड़ी थी। उन्होंने कहा कुछ खामियां हैं, कुछ कमियां थी, कुछ चूक हुई और उनमें एक उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती या ओबीसी मामलों को आरक्षण मामलों की सुनवाई न की जाने वाली बात भी है। इसको लेकर वो चिट्ठी भी लिख चुकी हैं योगी सरकार को और माना जा रहा है कि बहुत खुश तो नहीं है वो योगी सरकार के रुख से लेकर, खासकर ओबीसी मामलों में। हालांकि Yogi Adityanath सरकार ने भी इस पर उनको जवाब दिया था। जिस तरीके से अनुप्रिया पटेल इस वक्त योगी सरकार पर, भारतीय जनता पार्टी पर एक तरीके से इशारों इशारों में ही हमलावर हैं, वो अपने आप में काफी कुछ बयां करता है। हालांकि Anupriya Patel जिस जिस तरीके की बात कर रही हैं, उनके निशाने पे मुख्य तौर पर यूपी की योगी सरकार है। वो केंद्र सरकार की हमेशा तारीफ करती है। वो ये कहती हैं कि केंद्र सरकार ने नीट जैसी परीक्षाओं में आरक्षण दिया, ये मोदी सरकार की बड़ी सफलताओं में है। वो सामाजिक न्याय की बात करती, हालांकि राज्य सरकार की भर्तियों में दिक्कत है और इसका मामला वो पहले भी उठा चुके हैं। और उसके बाद अब जिस तरीके से ये इंटरव्यू आया है, जरूर बीजेपी को थोड़ी तो चोट लगी। आपको क्या लगता है, मैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देखते रहिए UP Tak. नमस्कार।